बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं भाई दमदार बनारसी जी। एक बार इनके सम्मान में आप लोग तालियां बजाइए। मैं अपना काव्य पाठ शुरू करता हूं।
वाह वाह, स्वागत है, शुरू करिए।
संचालन कोई भी कवि कर सकता था, लेकिन ये काम सिर्फ दमदार बनारसी को क्यों सौंपा गया? क्योंकि इनके अंदर बहुत सारी का-, अ, खूबियां हैं। तो कौन-कौन सी खूबियां मैं चार पंक्तियों के माध्यम से बताता, बताता हूं और Ulook महोत्सव को Ulook महोत्सव बनाने की कोशिश करता हूं कि रोजी रोटी की खातिर हर रोज कमाना पड़ता है, रोजी रोटी की खातिर हर रोज कमाना पड़ता है, महबूबा के खर्चों का भी भार उठाना पड़ता है।
क्या बात, <laughs>
और कवि सम्मेलन का संचालन करने वाले कवियों को घर में अपनी श्रीमती के पैर दबाना पड़ता है। ये खूबी है इनके अंदर।
स्वागत है।
भाई साहब, ब्यूटी पार्लर में बूढ़ी बूढ़ी महिलाओं को देखता हूँ, बूढ़े बूढ़े पुरुषों को देखता हूँ, मन में गुदगुदी होती है, चार पंक्तियां वहां से निकलती हैं कि मेकअप से भला कोई कैसे हूर बनेगा, मेकअप से भला कोई कैसे हूर बनेगा, फैशन के वास्ते क्या कोई नूर बनेगा, भाव सेट कराओ क्रीम लगाओ चाहे जितना, भाव सेट कराओ क्रीम लगाओ चाहे जितना, किसमिस नहीं फिर से कभी अंगूर बनेगा, किसमिस नहीं फिर से कभी अंगूर बनेगा।
हाँ, वाह, वाह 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 वाह,
चार पंक्तियां और समर्पित करता हूं।
हम्म, स्वागत है। आप, आप ऐसा, ऐसा मेकअप और फैशन पे पड़े कि चारों महिलाएं जो पे-, मेकअप करा के आई थी उठ के चली गई।
इस युग के लोगों
<laughs> पढ़िए, स्वागत है, स्वागत है।
वो बहुत अच्छा मेकअप करवा के आई थी इसलिए चली गई हैं, शायद उनका मेकअप धुलने का आशंका था।
<laughs> अब वो खुल के हंस भी नहीं पा रही थी। वो पा-, ब्यूटी पार्लर वाला पहले ही समझा के भेजा था, हम तो जितनी कोशिश है सजा दे रहे हैं, अब बस जोर से मुंह बाके मत हंसिएगा नहीं तो बिगड़ जाएगा। चली गई, आप हंसा रहे थे यार। स्वागत है, एक बार जोरदार तालियां बजा के मन दीजिए। स्वागत है Sandip Shararati.
इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं, किसी को क्या चाहिए, किसी को क्या चाहिए, किसी को क्या चाहिए। मैं एक मुक्तक पढ़ता हूँ, कुछ लोगों की उसमें बातें आएंगी, आप लोगों को सही लगे समर्थन करना। कि कॉलेज के लड़कों को सनम मीत चाहिए, कॉलेज के लड़कों को सनम मीत चाहिए, मुकदमे में आसाराम जी को जीत चाहिए, गुरमीत परेशान है लाकअप में इस कदर, गुरमीत परेशान है लाकअप में इस कदर, उन्हें जेल के अंदर भी हनी प्रीत चाहिए।
हाँ, स्वागत है। है, है। है,
उन्हें जेल के अंदर भी हनी प्रीत चाहिए।
क्या बात है,
अच्छा, बहुत से लोगों ने कहा ऐसे बाबाओं को गोली मार दिया जाए, फांसी पर लटका दिया जाए। मैंने ऐसा, मैंने कहा ऐसा मत करो, मैं एक उपाय बताता हूँ, वो करिए कि बाबा है इनका काम इत्मीनान से करो, बाबा है इनका काम इत्मीनान से करो, खुशियों के साथ आन बान शान से करो, इनके इश्क का बुखार स्वयं जाएगा उतर, दस बारह शादी इनकी पाकिस्तान से करो।
स्वागत है। वाह, <laughs>
ये उपाय करके देख लिए, सारे बाबाओं का नशा दूर हो जाएगा।
क्या बात है,
एक मुक्तक और पढ़ता हूँ। हम भाई दमदार बनारसी जी जिस स्कूल में पढ़ रहे थे उसी स्कूल में एक लड़की को क्लास के सारे लड़के बुआ बुआ कह के चिढ़ा रहे थे। अब लड़की को गुस्सा आया, लड़की मास्टर साहब के पास पहुंची, बोली क्लास के सारे लड़के हमको बुआ बुआ कह के चिढ़ा रहे हैं। मास्टर साहब डंडा लेकर क्लास पहुंचे, बोले जितने बच्चे चिढ़ा रहे हैं सब लोग खड़े हो जाएं। क्लास के सारे बच्चे खड़े हो गए, दमदार भाई बैठे थे। मास्टर साहब की नज़र इनके ऊपर पड़ी, बोले तुम क्यों नहीं खड़े हुए? इन्होंने जवाब दिया मैं इसलिए नहीं खड़ा हुआ क्योंकि मैं सबका फूफा हूँ।
है, क्या बात है, वाह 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 वाह।
एक बार फूफा के सम्मान में जोरदार तालियां बज जानी चाहिए।
<laughs>
अभी हम कवि सम्मेलन के लिए आ रहे थे, रास्ते में सांडों का एक जत्था सामने आकर खड़ा हो गया। मैंने कहा महाराज बाहर हटिए, मुझे कवि सम्मेलन में जाना है। उसमें से एक सांड सामने निकल कर आया और बोला कि आप कवि सम्मेलन में जा रहे हो, मेरी एक शिकायत है, वो शिकायत वहां से पढ़ देना। मैंने कहा कौन शिकायत है? जो सांडों ने बात बताई मैं वो बात बता रहा हूँ, मैं कसम भगवान कहता हूँ गुरुदेव जी को ये टारगेट करके नहीं पढ़ रहा हूँ।
स्वागत है, स्वागत है।
उत्तर प्रदेश के सांडों की क्या व्यवस्था है?
हाँ,
उत्तर प्रदेश के सांड कह क्या रहे हैं कि अब तक तो उनके सारे वादे गूढ़ रहे हैं, अब तक तो उनके सारे वादे गूढ़ रहे हैं, बेवकूफ बना करके हमको मूढ़ रहे हैं, गौशाला बनेगा कहाँ पे पूछने को ये, यूपी के साढ़े बाबा जी को ढूंढ रहे हैं, यूपी के साढ़े बाबा जी को ढूंढ रहे हैं।
वाह, <laughs> क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने,
चार पंक्तियां दादाजी के चरणों में समर्पित करता हूँ कि इस जिंदगी में ज्यादा ताम झाम न करना, इस जिंदगी में ज्यादा ताम झाम न करना, इज्जत बनी बनाई है बदनाम न करना, बुढ़ापे में भजन करना भगवान का, लेकिन दादाजी आसाराम वाला काम न करना।
वाह।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
ये है। अभी हमारे देश में जब लॉकडाउन लगा तो हम भारतीयों की एक विशेषता सामने निकल कर आई। वो विशेषता भारतीयों की क्या थी, मैं एक छंद के माध्यम से बता रहा हूँ कि मारने को हमको दिखाते जो मशीन गन, उन्हें मारने को हम चाकू ढूंढ रहे हैं।
स्वागत है। आहा,
कि मारने को हमको दिखाते जो मशीन गन, उन्हें मारने को हम चाकू ढूंढ रहे हैं। वो भारतीयों की विशेषता पृथक रही सदैव, मिर्च में मिठास मेरे काकू ढूंढ रहे हैं।
आहा,
कि सुनसान कमरे में धीरे से प्रवेश कर माल की तिजोरी जैसे डाकू ढूंढ रहे हैं। वो सारे देश ढूंढते कोरोना की दवाई, यहाँ भारतीय दारू व तमाकू ढूंढ रहे हैं।
वाह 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 वाह।
हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने राशन कार्ड से पुरुषों का नाम काट कर घर का मुखिया महिलाओं को बना दिया।
हाँ, एक छंद और पढ़िए, स्वागत है। वाह भाई वाह,
जब से घर का मुखिया महिलाओं को बनाया है तब से महिलाओं के मिजाज, अंदाज, तेवर सब बदल गए। मैंने एक छंद फिर लिखा कि गाल सूख हो गए हैं जिनके सिंघाड़े, वो भी बालों को सजाने हेतु पेंट मारने लगी।
एक छंद और पढ़िए, स्वागत। वाह।
कि गाल सूख हो गए हैं जिनके सिंघाड़े, वो भी बालों को सजाने हेतु पेंट मारने लगी। होठों पे लगा के लाली चाल चले मत वाली, कपड़ों में जानदार सेंट मारने लगी। कि सारे घर पर राज चलता उन्हीं काज, बात बात में तो प्रिय बेंट मारने लगी। ओ मोदी जी ने घर का क्या मुखिया बना दिया है, बीबिया ही पति को करंट मारने लगी।